Hello दोस्तों, welcome to toppers tak। आज की क्लास में क्लास टेंथ की मैथमेटिक्स फिर से स्टार्ट करते हैं। क्लास टेंथ में आपका चढ़ा था त्रिकोणमिति, इंग्लिश में कहते हैं ट्रिग्नोमेट्री। एक्सरसाइज आपका 8.1 फिनिश हो चुका है, खत्म हो चुका है। उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप आराम से देख सकते हैं। आज स्टार्ट करेंगे प्रश्नावली 8.2। बेसिक से स्टार्ट करते हैं, पूरा इंट्रोडक्शन पार्ट कैसे क्या चीज़ें होती हैं। इसका मेन एक्सरसाइज जो आपका 8.2 है, इसका मेन थीम जो आपका कह सकते हैं इंट्रो में केवल और केवल आपको समझना है कि ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल जो आपका त्रिकोणमितीय सारणी है, ठीक है, जो आपका त्रिकोणमितीय रेशियो क्या होता है, sine cos tan cot sec cosec, ठीक है, इसके जो वैल्यूज़ होती हैं साइन जीरो, तीस, नब्बे, पैंतालीस, साठ, ठीक है, इन सब की वैल्यूज़ क्या क्या होते हैं sine cos tan cot sec cosec के, इसको अगर आप समझ ले जाते हैं तो ये एक्सरसाइज आपकी बहुत ही बेहद ईजी हो जाएगी, ठीक है। आप कहीं से भी पढ़े हों, आपको रटाया गया साइन तीस इस तरह से, साइन नब्बे कॉस नब्बे, साइन तीस पैंतालीस कॉस पैंतालीस, ठीक है। देखो मैं आपको एकदम आराम से सिखाऊंगा हर एक चीज़ एकदम बारीकी से। देखो मेरा मानना है कि अगर कोई आपको एकदम नीचे से स्टार्ट करता है, मान लो, ठीक है, मान लो कोई आपसे कोई किसी ने यहाँ से स्टार्ट करा, ठीक है मेरे भाई, तो वो ऐसे स्टार्ट करते कहाँ तक जाएगा, यहाँ तक जाएगा। देखो जो कि मेरा मानना है मेरे भाई, मैं आपको एकदम नीचे से, इससे भी नीचे से स्टार्ट करूँगा और एकदम इतने ऊपर तक लेकर जाऊँगा, ठीक है। मेरा फंडा है कि आपको एकदम बेसिक से बताया जाए और बहुत ज़्यादा ऊपर तक बताया जाए, ठीक है। तो I hope आप इस बात को समझे होंगे। अब मैं दो बातें आपको बताना चाहूँगा मेरे भाई, ठीक है, दो बातें आपको बताना चाहूँगा, इसके बाद मैं ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल पर आता हूँ। देखो प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं, इसको हम नेचुरल नंबर से दर्शाते हैं एन से ना। प्राकृतिक संख्याओं को हम इंग्लिश में कहते हैं नेचुरल नंबर, एन से दर्शाते हैं। अच्छा, ये कभी भी जीरो तो हो नहीं सकती, क्योंकि नेचुरल नंबर क्या होती हैं, एक दो तीन चार पाँच से समान, ठीक है, ऐसे क्या होती है, ये नेचुरल नंबर आपकी होती है, ठीक है। आप कहते हैं बिल्कुल होती है। तो मेरे भाई मैं आपसे एक बात पूछना चाहूँगा, अगर मैं जीरो बटे नेचुरल नंबर कर दूँ, मतलब जीरो बटे मतलब जीरो को हम किसी प्राकृतिक संख्या से अगर भाग लगाएं तो वैल्यू क्या होगी दोस्तों, वैल्यू क्या होगी आपकी, वो आपकी वैल्यू होगी जीरो, ठीक है। ये बात समझना कि नेचुरल नंबर जीरो नहीं होता है, और अगर हम किसी मतलब जीरो में किसी नेचुरल नंबर से डिवाइड कराते हैं तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। मतलब जीरो बटे एक, जीरो बटे दो, जीरो बटे तीन, जीरो बटे चार, जीरो बटे पाँच, मतलब कुछ भी हो नेचुरल नंबर में, जीरो बटे एक हज़ार, जीरो बटे दो हज़ार, तो क्या आएगा आंसर, जीरो ही आएगा, ठीक है। इतना बात क्लियर है। दूसरा पॉइंट है कि नेचुरल नंबर को अगर हम, ठीक है, जीरो को अगर किसी नेचुरल नंबर में डिवाइड कराएं, जीरो को अगर हम किसी नेचुरल नंबर से डिवाइड कराएं तो क्या आता है आपका, आपका आता है इनफाइनाइट, इसे कहते हैं अनंत।
मतलब क्या हो गया कि जीरो का आप किसी भी नंबर से भाग कराएं, मतलब जीरो को किसी भी नंबर में भाग कराएं कि आपका हो जाएगा जीरो भागे सौ, जीरो भागे एक हज़ार, जीरो भागे दो हज़ार, ठीक है। मतलब कि एक बटे जीरो, दो बटे जीरो, तीन बटे जीरो, चार बटे जीरो, पाँच बटे जीरो, एक हज़ार बटे जीरो, दो हज़ार बटे जीरो, इसका आंसर हमेशा क्या आना है मेरे भाई, अनंत आना है। बात को समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाहता हूँ, ये एकदम बेसिक चीज़ें हैं, ये सब एकदम बेसिक चीज़ें कोई आपको कहीं नहीं बताएगा, ठीक है। कक्षा दस में है तो कोई आपको ये चीज़ें बताने वाला नहीं है, किसी क्वेश्चन में मिल जाएगा तो आपको ऐसे बता दिया जाएगा। इसको नोट पॉइंट करके लिख लेना। आप कहेंगे मेरे भाई अगर जीरो बटे जीरो कहीं बन जाता है, कोई फॉर्म आपका जीरो बटे जीरो बन जाता है, इसे कहते हैं अनडिफाइन। क्या? अनडिफाइन, जिसे हम परिभाषित नहीं कर सकते, ठीक है, जिसे हम क्या कर सकते हैं, परिभाषित नहीं कर सकते हैं, हिंदी में ऐसा कह सकते हैं। लेकिन जो आपका अनंत है इसे भी हम अपरिभाषित कहते हैं, अनडिफाइंड को भी हम अपरिभाषित कहते हैं। लेकिन मेन चीज़ है कि अगर जीरो बाई जीरो फॉर्म कहीं बन रही है तो उसे अनडिफाइंड कहते हैं, और नेचुरल नंबर को अगर हम जीरो से डिफाइन कराते हैं तो अनंत कहते हैं, या आप अपरिभाषित भी कह सकते हैं, ठीक है, बोलने के लिए कह सकते हैं। लेकिन आप समझ जाएं कि नेचुरल नंबर को मतलब एक बटे सौ, अगर आपका एक बटे जीरो है तो उसे इनफाइनाइट कहते हैं, अनंत कहते हैं, या आप अपरिभाषित कह सकते हैं, ठीक है दोस्तों। इतनी बातें आप समझ पाए होंगे। अगर आप ये चीज़ें समझ पाए हैं तो ऑनलाइन ऑफलाइन कमेंट करके आप ज़रूर बताना। ये सबसे बेसिक चीज़ है, क्योंकि इसका काम आपका ट्रिको मतलब जो आपका ट्रिग्नोमेट्री टेबल है, ट्रिग्नोमेट्री टेबल, इसमें बहुत काम लगने वाला है, ठीक है। मैं कोई चीज़ आपको रटाने वाला नहीं हूँ यहाँ पर, आपको सिखाने वाला हूँ कि कैसे क्या चीज़ें होती हैं। आप दस मिनट रुक करके एक बार सीख लेना, इसके बाद आप जाना तो बताना कि अगर आपने ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल रटा है या सीखा है, ठीक है। तो पहले मैं इसको इरेज कर देता हूँ, आप इसको समझ पाए होंगे मेरे भाई, ठीक है। अब देखिए मैं एक बात आपको बताता हूँ, यहाँ हम लिख लेते हैं साइन, साइन थीटा। अब ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल पर हम आ रहे हैं, ये आपका हो गया कॉस थीटा, ये आपका हो गया टेन थीटा, ये आपका हो गया कॉट थीटा, ये आपका हो गया सेक थीटा, और यहाँ पर आपका हो जाता है कॉसेक थीटा, ठीक है। अब आप टेबल आप भी बना सकते हैं, हम भी टेबल ही बना रहे हैं, ठीक है। टेबल हम यहाँ पर आपका बना रहे हैं, ट्रिग्नोमेट्री टेबल हम यहाँ पर बना रहे हैं। इस तरह से आप बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आप लिख सकते हैं एंगल्स रेशियो, ठीक है, ये आपका हो गया। देखो पूरा एकदम बढ़िया डिफाइन करके बताता हूँ, चाहता तो मैं इसको क्या कर देता, लिख करके आपको समझा देता, लेकिन मैं ऐसा नहीं करने वाला हूँ, पूरा एकदम बढ़िया से बताऊँगा, कोई दिक्कत इसमें आपको नहीं होने वाली, ठीक है। समझ लेना बस, कभी ज़िंदगी में भूलोगे नहीं, कभी ज़िंदगी में नहीं भूलने वाले हो। देखो हमें किसकी वैल्यू पढ़नी है, हमें नब्बे तक ही पढ़ना है। जीरो की वैल्यू पढ़नी है, तीस की वैल्यू पढ़नी है, पैंतालीस आएगा इसके बाद, इसके बाद आपका क्या आता है साठ डिग्री आएगा, फिर नब्बे डिग्री आएगा, ठीक है। क्या आएगा मेरे भाई, नब्बे डिग्री आएगा। अब देखिए, अब इसी बात को समझना है। देखिए दोस्तों, साइन जीरो, साइन जीरो की वैल्यू क्या होती है, एक लाइन आपको याद करना पड़ेगा, साइन वाली वैल्यू आपको याद करनी पड़ेगी, इसके बाद गारंटी आपको कुछ नहीं याद करना पड़ेगा। साइन जीरो क्या होता है, जीरो, ये याद कर सकते हो, एक लाइन बिल्कुल याद कर सकते हो। साइन तीस की वैल्यू कितनी होती है, एक बटे दो, याद हो जाएगा। साइन जीरो जीरो, साइन तीस अंश की वैल्यू एक बटे दो, साइन पैंतालीस अंश की वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी, एक बटे आपका रूट दो हो जाएगा। और साइन साठ अंश की वैल्यू कितनी हो जाएगी, रूट तीन बटे दो हो जाएगा। साइन नब्बे अंश की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक हो जाएगी, ठीक है मेरे भाई। इतनी बातें आप हमें लगता है समझ पाए होंगे, ठीक है। एक मिनट रुक जाइए। देखिए दोस्तों, आप समझ पाए होंगे कि साइन जीरो अंश की वैल्यू जीरो हो जाएगी, साइन तीस अंश की वैल्यू एक बटे दो हो जाएगी, साइन पैंतालीस अंश की वैल्यू एक बटे रूट दो हो जाएगी, साइन साठ अंश की वैल्यू रूट तीन बटे दो हो जाएगी, साइन नब्बे अंश की वैल्यू एक हो जाएगी। बात समझ पाए मेरे भाई। अब यही बात आपको समझना है कि कॉस की वैल्यू आपको रटाना नहीं है। सेम देखो, यहाँ से आप इस तरह से गए हो, अब कॉस में यही वैल्यू आप अपोजिट करते लिखते चले आओ। तो देखो जो साइन, देखो कॉस आपको जीरो की वैल्यू लिखनी है, यहाँ से आओ नब्बे क्या होता है आपका एक, नब्बे पे एक है आप लिख लेना। फिर कॉस तीस अंश की वैल्यू आपको इस तरह से आओ तो कितना हो जाएगा रूट तीन बटे दो। मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ कि जो साइन जीरो अंश की वैल्यू होती है वो मतलब जो साइन जीरो अंश की वैल्यू क्या है, जीरो है, तो वो वैल्यू आपकी हो जाएगी कॉस नब्बे अंश की वैल्यू। जो आपका साइन नब्बे अंश का वैल्यू है वो कॉस कॉस कितने का हो जाएगा, जीरो का हो जाएगा, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पर क्या था कि साइन नब्बे क्या था, एक था। अब देखो इसी का उल्टा करके करते करते चले आओ तो कॉस जीरो कितना हो गया, एक हो गया। आप मेरी बातों को समझ पा रहे हो मेरे भाई। जैसे यहाँ पर साइन साठ अंश की वैल्यू कितनी थी, रूट तीन बटे दो था, तो इधर से आओ पहला कॉलम में क्या हो गया, एक हो गया। फिर लास्ट से दूसरे कॉलम में स्टार्टिंग से पहले कॉलम में कॉस का क्या हो गया, रूट तीन बटे दो हो गया। अब देखो पैंतालीस तो बीच में ही पड़ रहा है ना, दो इधर दो इधर, बीच में पैंतालीस है, तो साइन और कॉस दोनों की वैल्यू पैंतालीस में एक बटे रूट दो ही होगी, ठीक है। अब देखिए इधर से चौथे खाने में साइन तीस की वैल्यू कितनी है, एक बटे दो, तो इधर से चौथे एक दो तीन चार, चौथे खाने में आप जब जाएंगे तो कॉस साठ अंश की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक बटे दो हो जाएगी। ये सब चीज़ें आपको दिमाग में समझना है, केवल दिमाग लगाना है बस, ठीक है। अब देखिए जैसे यहाँ पर क्या था, साइन नब्बे की वैल्यू क्या थी, एक थी, तो यहाँ पर कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होगी, एक हो गई। बस अब आपको उल्टा ऐसे मतलब क्रॉस करके लिखना है। अगर यहाँ पर, अगर यहाँ पर साइन जीरो जीरो है तो यहाँ पर कॉस जीरो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। आप इस बात को समझ पाए होंगे मेरे भाई। जैसे देखो एकदम क्रॉस में तो चल रहा है, जो साइन जीरो है वो कॉस नब्बे है, जो साइन तीस है वो कॉस साठ है, ठीक है। जो साइन पैंतालीस है वही कॉस पैंतालीस भी है, जो आपका साइन साठ है वो कॉस आपका तीस है, ठीक है। मतलब अपोजिट चल रहे हैं एक दूसरे की। बात को मेरे भाई समझ पाए। तो हालांकि मैं आप समझ पाता हूँ कि आपको साइन और कॉस की वैल्यू समझ पाए होंगे कि दोनों अपोजिट चल रही हैं, ठीक है। अगर ये स्टार्टिंग से एंड जा रहा है तो वो एंड से स्टार्ट कर रहा है और स्टार्टिंग में जा रहा है, ठीक है। अब देखो टेन की वैल्यू आपको पता करनी है, आप कहेंगे हाँ बिल्कुल पता करनी है। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि टेन थीटा बराबर क्या होता है, साइन थीटा बटे में क्या होता है, कॉस थीटा, ठीक है। तो अगर आपको टेन जीरो की वैल्यू देखनी है तो साइन जीरो की वैल्यू कितनी होती है, देखो साइन जीरो की वैल्यू कितनी होती है जीरो, और कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होती है एक। देखो साइन जीरो रख दिया ना, दोनों जगह जीरो, सेम सेम एंगल रखना है आपको। अगर आप जीरो ले रहे हैं तो sine zero cos zero, sine तीस कॉस तीस, साइन पैंतालीस कॉस पैंतालीस, इस तरह से आपको देखना है, ठीक है। देखो टेन बराबर क्या होता है, साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा। हम जीरो की वैल्यू अगर देखेंगे टेन की तो साइन जीरो रखेंगे, कॉस जीरो रखेंगे। मेरे भाई हमने आपको बताया था, अभी अभी स्टार्टिंग में ही बताया था, कोई भी नेचुरल नंबर एक हो ऊपर क्या हो जीरो हो, मतलब जीरो बटे में नेचुरल नंबर क्या होता है मेरे भाई आपका जीरो ही होता है। ये बात आप समझ पाए होंगे, ठीक है। अगर मैं किसके बात करता हूँ, तीस अंश की बात करता हूँ, तो अब यहाँ पर आइए साइन तीस रखते हैं तो साइन तीस अंश की वैल्यू कितनी होती है एक बटे दो, कॉस तीस अंश की वैल्यू कितनी होती है रूट तीन बटे दो। देखिए दो से दो कैंसिल हो जाएगा, एक बटे रूट तीन आया, तो टेन थर्टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी एक बटे रूट तीन हो जाएगी, ठीक है मेरे भाई, आप इस बात को समझ पाए होंगे। पैंतालीस में आइए, अगर साइन पैंतालीस एक बटे रूट दो है, कॉस पैंतालीस भी एक बटे रूट दो है, तो देखिए रूट दो से रूट दो कैंसिल हो जाएगा, एक से एक कैंसिल कर सकते हैं, केवल कितना आ गया आपका एक आ गया, ठीक है। देखो ऊपर नीचे सब कैंसिल हो गया, केवल क्या बचा आपका एक बचा, ठीक है। इतनी बात को आप समझ पाए। अब फिर आपको मैं आगे बताता हूँ, अगर हम साठ की वैल्यू देखते हैं तो साइन साठ की वैल्यू कितनी होती है रूट तीन बटे दो, कॉस साठ अंश की वैल्यू एक बटे दो। देखो दो से दो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, रूट तीन केवल केवल आपका बचता है, रूट तीन बटे एक तो मतलब रूट तीन ही रहेगा, ठीक है। अब देखिए मैंने आपको बताया था साइन नब्बे क्या होता है, एक होता है, लिख लो। कॉस नब्बे क्या होता है, जीरो होता है, आप कहेंगे बिल्कुल होता है। मैंने आपको बताया था नेचुरल नंबर बटे में जीरो क्या होता है आपका अनंत होता है, या आप अपरिभाषित लिख सकते हैं, अपरिभाषित।
ठीक है, अपरिभाषित, ये आप लिखना, ठीक है। अनंत भी लिख सकते हैं, अपरिभाषित लिख सकते हैं, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। दोस्तों जैसे आप जानते हैं साइन का उल्टा कॉस, मतलब साइन इधर आपने कैसे गया था, इस तरह से गए थे, और कॉस हम लौटते हुए आ रहे थे, ठीक है। तो सेम प्रोसेस आपको टेन में भी आपको करना है। अगर आपको कॉट का निकालना है तो मैंने आपको बताया था कॉट क्या होता है, कॉस बटे साइन होता है। आप कॉस बटे साइन लिखो तो आप तब फिर डिवाइड कराओगे तो भी आपको कॉट की वैल्यू मिल जाएगी, लेकिन आपको उतना ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, टेन का उल्टा कर दो बस। जैसे टेन जीरो, फिर हम क्या गए थे, तीस गए थे, पैंतालीस गए थे, साठ गए थे, नब्बे गए थे, हमको उधर से ही आना है, बस इसको क्रॉस में लिख देना है, हो जाएगा अपरिभाषित हो जाएगा, अपरिभाषित हो गया। कॉट तीस कितना हो जाएगा, रूट तीन हो जाएगा, पैंतालीस बीच में पड़ता है सेम ही रहेगा, एक ही रहेगा आपका। तीस की वैल्यू यहाँ आ जाएगी साठ में की बार कॉट में, तो एक बटे रूट तीन हो गया। और यहाँ पर आपका टेन जीरो अंश का मान जीरो है तो कॉट नब्बे अंश का मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इतनी बातें मेरे भैया आप समझ पाए होंगे, ठीक है। आइए सेक, हम जानते हैं कि साइन का उल्टा कॉसेक होता है और कॉस का उल्टा सेक होता है। अच्छा मैंने बताया था आपको ना, कॉस का उल्टा क्या होता है, सेक होता है। दोस्तों अगर कॉस क्या है, एक है, तो एक का उल्टा क्या हो सकता है, एक बटे एक, एक का उल्टा क्या होगा, एक बटे एक ही तो होगा। जैसे अगर एक बटे एक मतलब जिसका हर कुछ नहीं उसके बटे में एक होता है, अगर एक बटे एक को पलट दोगे तो भी एक बटे एक ही आना है, तो मतलब सेक जीरो अंश की वैल्यू कितनी आई जाएगी, एक आ जाएगी, ठीक है। आइए कॉस का उल्टा सेक ही होता है, मतलब अगर कॉस तीस अंश की वैल्यू कितना, रूट तीन बटे दो, तो रूट तीन बटे दो को उल्टा कर दो, कितना हो जाएगा, रूट दो बटे में तीन, तो लो सेक तीस अंश की वैल्यू कितनी आ जाएगी, रूट कितना आ जाएगा, दो बटे रूट तीन, ठीक है, दो बटे रूट तीन हो जाएगा। मैं आपसे कहता हूँ पैंतालीस, इसका उल्टा कर दो तो रूट दो बटे एक मतलब रूट दो आ जाएगा। मैं कहता हूँ आपसे कि कॉस का उल्टा सेक होता है, साठ में आ जाओ, साठ में एक बटे दो है, दो बटे एक कर दो मतलब दो हो जाएगा। मैं आपसे कहता हूँ कि जीरो, क्या कह रहा हूँ, जीरो, जीरो का उल्टा, अच्छा जीरो बटे में एक हम लिख सकते हैं, मतलब जीरो बटे में जिसका बटा कुछ नहीं उसका बटा एक तो हम लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब जीरो बटे एक का उल्टा करो, एक बटे में जीरो, ये क्या हो जाएगा आपका, अपरिभाषित हो जाएगा। मैं आपसे बताया था जैसे यहाँ पर, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा आपका, अपरिभाषित, ठीक है, ये आपका हो गया, हम कहेंगे बिल्कुल हो गया, ठीक है मेरे भाई। आइए साइन का उल्टा क्या होता है, कॉसेक होता है, आप कहेंगे बिल्कुल होता है। साइन का उल्टा क्या होता है, कॉसेक होता है, आप कहेंगे बिल्कुल होता है, डंके की चोट पर होता है, ठीक है। देखो अच्छा साइन जीरो मतलब जीरो बटे में एक लिख सकते हैं, आप कहेंगे बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि साइन का उल्टा क्या होता है, कॉसेक होता है, तो उल्टा करो एक बटे में जीरो, क्या हो जाएगा आपका, अपरिभाषित, ठीक है, आप कहेंगे बिल्कुल, क्योंकि साइन का उल्टा कॉसेक होता है तो एक बटे दो यहाँ पर है तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। उल्टा एक बटे दो का उल्टा दो बटे एक, दो बटे एक को मतलब लिख सकते हैं दो, एक बटे रूट पैंतालीस मतलब एक बटे रूट दो, तो रूट एक बटे रूट दो का उल्टा कितना हो जाएगा, रूट दो बटे एक मतलब रूट दो हो जाएगा। साठ की वैल्यू कितनी होती है, रूट तीन बटे दो, साइन में कोसेक में क्या हो जाएगा, उल्टा कर दो तो दो बटे रूट तीन हो गया, दो बटे रूट तीन, ये देखो क्रॉस का जो सिंबल लगा है बटे में है, ठीक है। अच्छा, एक बट एक का उल्टा क्या हो जाएगा आपका, एक का उल्टा मतलब मान लो जिसका हर कुछ नहीं इसका बटा एक हो जाता है, हर हो जाता है, ठीक है, इसका उल्टा एक बटे एक ही रहेगा मतलब एक आ जाएगा, ठीक है मेरे भाई। ऐसे भी आप देख सकते हैं कि सेक का अपोजिट, जो सेक आप इधर से गए थे, अब कॉसेक में क्या करो, इधर से आप चले आओ, देखो अपरिभाषित हो गया, दो हो गया, रूट दो बीच में था, ये यहाँ चला गया, एक यहाँ चला गया, ठीक है मेरे भाई। ये आप हमें हमारी बातों को समझ पाए होंगे। तो अगर आप इसे याद करना चाहते हैं तो याद कर सकते हैं, या आप दो तीन बार समझ के आप कॉपी पे लिख सकते हैं, तो आप बहुत अच्छी बात है, याद हो जाएगा ज़िंदगी भर के लिए, ठीक है। तो हालांकि इसको याद करना ज़रूरी भी है और समझना भी है। तो हमें लगता है आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी, इसको आप नोट कर सकते हैं। पाँच सेकंड का मैं टाइम देता हूँ। आइए दोस्तों, हमें लगता है कि आपने ट्रिग्नोमेट्री टेबल जो आपका था वो समझा होगा बिल्कुल आराम से, ठीक है। आपने समझा भी होगा और उसको याद कर लेना, क्योंकि हर एक क्वेश्चन आपके इसी बेसिस पर लगेंगे, ठीक है। और क्वेश्चन आपके दो नंबर में, पाँच नंबर में, तीन नंबर में इस एक्सरसाइज से आना ही आना है, केवल आपको वैल्यू पुट करके आंसर निकालना रहता है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब आइए क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, कुछ क्वेश्चन जरूर सॉल्व करेंगे। प्रश्नावली आठ दशमलव दो स्टार्ट करते हैं। देखो पहला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए, ठीक है, बिल्कुल कह रहा है। क्वेश्चन है आपका पहला कि साइन सिक्सटी डिग्री इंटू में cos thirty degree plus sine thirty degree into में कॉस सिक्सटी डिग्री, ठीक है। आओ क्वेश्चन नंबर पहले का पहला पार्ट है, इसमें पांच पार्ट दिए गए हैं आपके, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पहले का पहला पार्ट, ठीक है मेरे भाई। क्वेश्चन क्या कह रहा था, साइन सिक्सटी तो कॉस थर्टी हो गया plus cos sixty sine thirty, नहीं साइन थर्टी कोई दिक्कत नहीं, साइन थर्टी इंटू में कॉस सिक्सटी, ठीक है मेरे भाई। ये आपको क्या दिया गया, साठ तीस तीस साठ, साइन कॉस साइन कॉस, ठीक है। क्वेश्चन सही है, बिल्कुल सही है, ठीक है। आओ इसे कहता है, इसको आपको सॉल्व करना है, हल करना है, ठीक है। आओ देखो मैंने आपसे क्वेश्चन अभी मैंने देखो टेबल तो मैंने आपको बता दिया है, हालांकि इतना जल्दी आप नहीं याद कर पाएंगे, लेकिन आप एक दो बार समझना देखना, फिर इसको क्वेश्चन को सॉल्व करना, ठीक है। आइए देखो साइन साठ अंश की वैल्यू मैं आपको बताता हूँ, रूट तीन बटे दो होता है, आप कहेंगे बिल्कुल होता है। साइन साठ की वैल्यू कितनी होगी, रूट तीन बटे दो हो गया। एक बात मेरे भाई बताइए, कॉस थर्टी की वैल्यू क्या होती है? आओ, जो इधर क्या था साइन, आपका साइन सिक्सटी था, कॉस में क्या होता है थर्टी होता है, ठीक है। जो आपका साइन नब्बे था वो कॉस में क्या होता है, जीरो होता है। पैंतालीस में दोनों बराबर होते हैं। जो साइन थर्टी रहता है वो कॉस सिक्सटी हो जाता है, ठीक है। जो साइन जीरो रहता है, साइन जीरो जीरो, तो कॉस नब्बे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। दोनों अपोजिट चलते हैं, आप कहेंगे बिल्कुल। तो देखो यहाँ पर अगर साइन सिक्सटी क्या है, रूट तीन बटे दो है, तो कॉस सिक्सटी भी आपका क्या होता है, कॉस थर्टी भी आपका क्या होता है, रूट तीन बटे दो ही होता है। इतनी बातें आपको समझनी है, ठीक है। यहाँ भी सेम प्रोसेस वही है, तीस और साठ दिख रहा है, साइन और कॉस दोनों क्या होते हैं, एक दूसरे के अपोजिट ही तो होते हैं। इधर से साइन चलता है, उधर से कॉस लेकर आता है, ठीक है। तो साइन तीस अंश की वैल्यू क्या होती है, एक बटे दो, और कॉस साठ अंश की भी वैल्यू क्या होती है, एक बटे दो। इसको सॉल्व करो, रूट तीन गुणे में रूट तीन क्या हो जाएगा मेरे भाई, तीन हो जाता है। कल मैंने आपको बताया था दो दुनाई कितना होगा, चार हो जाएगा, प्लस का एक एक कम एक, दो दुनाई चार, तीन प्लस का कितना हो जाएगा, चार बटे में चार बराबर कितना आंसर आ गया, एक। ये आपका हो गया मेरे भाई आंसर, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपका सॉल्व होता है, पहले क्वेश्चंस में एक आंसर आ गया आपका, बात क्लियर है, आप कहेंगे बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है उसको देखो, इसी में सेकंड पार्ट आपका क्या कहता है, two tan square forty five, two tan square forty five degree plus cos square thirty degree, ठीक है मेरे भाई, आप कहेंगे बिल्कुल है, माइनस का साइन स्क्वायर सिक्सटी डिग्री, साठ अंश, ठीक है, ये हो गया। इसी को आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। दोस्तों वैल्यू आपको याद है तो सेकेंडों में क्वेश्चन सॉल्व होगा। देखो दो ऐसे है, रहने दीजिए, दो गुणे में लिखा गया है, टेन स्क्वायर पैंतालीस, मतलब टेन पैंतालीस अंश की वैल्यू कितनी होती है, एक होता है, तो एक का स्क्वायर आप एक ही लिखिए, एक का स्क्वायर लिख सकते हैं, आप कहेंगे बिल्कुल लिख सकते हैं। कॉस थर्टी की वैल्यू कितनी होती है मेरे भाई, कॉस थर्टी की वैल्यू रूट तीन बटे दो, तो रूट तीन बटे दो का स्क्वायर, क्योंकि कॉस स्क्वायर है ना, देखो यहाँ पर टेन स्क्वायर पैंतालीस था, तो टेन पैंतालीस अंश का वैल्यू वन होती है, तो वन का स्क्वायर करो। कॉस स्क्वायर थर्टी था तो कॉस थर्टी की वैल्यू रूट तीन बटे दो होता है, आप इसका स्क्वायर कर दो, माइनस का साइन साठ अंश है, इसका भी वैल्यू कितना होता है, रूट तीन बटे दो होता है, और इसका भी हम स्क्वायर कर देंगे, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। एक का स्क्वायर क्या होता है दोस्तों, एक का स्क्वायर एक होता है, और एक गुणे में दो या दो गुणे में एक, बात एक ही है, कितना आएगा, दो एक कम दो, मतलब दो हो गया। इसको सॉल्व कितना आ गया, दो आ गया, प्लस का सिंबल लगाओ, रूट तीन बटे दो का स्क्वायर है, तो रूट तीन का स्क्वायर अलग अलग करो ऊपर नीचे का। रूट तीन का स्क्वायर कितना होता है, तीन होता है, और दो का स्क्वायर कितना होता है, चार, तो तीन बटे चार हो गया, माइनस का रूट तीन का स्क्वायर तीन, दो का स्क्वायर चार, लो plus minus, sorry minus plus, plus का कितना तीन बटे चार, माइनस का तीन बटे चार, कैंसिल हो गया। जैसे आप जानते हैं प्लस का दो माइनस का दो कैंसिल हो जाता है, कितना आएगा, जीरो आएगा। सेम प्रोसेस यहाँ भी हुआ है, दोनों कैंसिल होके जीरो आ गए, मतलब दो प्लस का जीरो कितना हो गया, दो ही हो गया। आंसर कितना आ गया, दो आ गया। ठीक है, आइए तीसरे नंबर पे आइए। देखो पहले का क्वेश्चन, पहले क्वेश्चन का आंसर एक, दूसरे क्वेश्चन का आंसर दो, तीसरे क्वेश्चन का आंसर तीन। देखते हैं, अभी मैंने सॉल्व नहीं किया, ठीक है, अभी देखेंगे तीन आएगा कि नहीं आएगा। कॉस फोर्टी फाइव, अच्छा अगर मान लो तीन आ गया, तीसरे का आंसर तीन आ गया, तब तो कहोगे गुरुजी घर से लगा के आए हैं ना, लेकिन हालांकि मैंने इसे सॉल्व नहीं किया है अभी। तो सेक थर्टी डिग्री कॉस पैंतालीस अंश बटे में सेक तीस अंश प्लस कॉसेक तीस अंश, कॉसेक तीस अंश, ठीक है। आओ कॉस पैंतालीस अंश की वैल्यू होती है एक बटे रूट दो, हम लिखेंगे एक बटे रूट दो, नीचे आ जाते हैं, बटे का सिंबल लगा था हमने लगा दिया। सेक तीस अंश की वैल्यू क्या होती है, सेक तीस अंश की वैल्यू क्या होती है, कॉस तीस अंश की वैल्यू आप जानते हैं, कॉस तीस अंश का वैल्यू क्या होती है, रूट तीन बटे दो, तो सेक कितना होगा, दो बटे रूट तीन। इसमें कोई दिक्कत आप कहेंगे बिल्कुल नहीं है, कोई दिक्कत ही नहीं है। आओ साइन तीस अंश की वैल्यू कितनी होती है, साइन तीस अंश की वैल्यू कितनी होती है, एक बटे दो, तो कॉसेक तीस अंश की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। इसमें आपको कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम, कोई तकलीफ नहीं है। आइए दोस्तों इसको समझते हैं। अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं करिए, अभी ऐसे लिखते हैं, एक बटे रूट दो है आपका, ऐसे ही लिखो। यहाँ देखो जिसका बटा कुछ नहीं उसका बटा क्या होता है, एक होता है। रूट तीन और एक का जब आप एलसीएम लेंगे कितना आ जाएगा, रूट तीन ही आएगा। रूट तीन से रूट तीन कटेगा तो दो एक कम दो हो गया ऊपर, प्लस का एक का कितना हो जाएगा रूट तीन, और रूट तीन गुणे में दो कितना हो जाएगा, दो रूट तीन। क्लियर बात है, आप कहेंगे बिल्कुल है। ये सबसे ऊपर जाएगा, आप कहेंगे बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा। तो ऊपर कितना हो जाएगा, रूट तीन हो जाएगा, और बटे में आपका रूट दो गुणे में आप लिख सकते हैं two plus two root three, ठीक है, इतना ही आप छोड़ सकते हैं। अब हम देखेंगे आंसर के अकॉर्डिंग आंसर इसका क्या आ रहा है। एक सेकंड में आंसर चेक कर लेता हूँ, आंसर इसका क्या उसी के हिसाब से हम आपको बताता हूँ।
देखिए दोस्तों यहाँ पर आप आंसर इतना भी छोड़ सकते हैं, लेकिन अगर ये नहीं कहा गया है, अगर ये आंसर नहीं कह रहा है तो आइए आगे सॉल्व कर लेते हैं। देखो यहाँ तक तो ठीक है, यहाँ तक ठीक है। अब क्वेश्चन देखो, अब हमने रट के तो आया नहीं है ना कि आंसर क्या आ रहा है आपका। अब हमें आंसर चेक करना पड़ेगा किसके अकॉर्डिंग दे रहा है वो आंसर। अच्छा देखो ऊपर रूट तीन है, आप कहेंगे बिल्कुल है, उसको ऐसे रहने दो। नीचे देखो जो रूट तीन ब्रैकेट में था, अच्छा यहाँ समझ पाए थे कि नहीं, रूट तीन ऊपर जाता है, गुणे में एक में जाएगा तो एक गुणे रूट तीन रूट तीन होगा, और बीच वाला बीच से गुणा हो जाएगा। तो रूट तीन हमने बाहर लिखा था और इनको ब्रैकेट में लिख लिया था ऐसे जैसे था, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर और सॉल्व करना है तो सॉल्व करिए, अंदर मल्टीप्लाई कराइए, तो दो रूट दो होगा प्लस का, देखो अगर कहीं आपको मिल जाए ऐसे, देखो दो तो बाहर था, हमने दो ले लिया, रूट दो गुणे में रूट तीन, तो दोनों बातें रूट में ही हैं, तो क्या हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं रूट में दो गुणे में तीन, ऐसे भी तो लिख सकते हैं, दोनों के ऊपर रूट है। और इसको थोड़ा सा अच्छे से लिख सकते हैं रूट छः, दो तिहाई छः, ऐसे लिख सकते हैं ना। देखो दो रूट दो, यहाँ पर देखो दो रूट दो हो गया, फिर अंदर मल्टीप्लाई कराएंगे दो गुणे में रूट दो गुणे में रूट तीन, तो दो हमने पहले लिख लिया और गुणे में रूट दो और गुणे में रूट तीन, तो इसको टोटल के दो गुणे में रूट तीन कर दिया, दो गुणे में तीन कर दिया, और दो तिहाई छः, तो इसको क्या लिख सकते हैं, डायरेक्ट रूट छः हम लिख सकते हैं। ठीक है मेरे भाई, आप कहेंगे बिल्कुल लिख सकते हैं। देखिए अब जो होता है संयुग्मी गुणा, ठीक है, रेशनलाइजेशन आप कह सकते हैं। तो इसमें होता क्या है, देखो इस, इसी को आपको समझना है। जो चीज़ यहाँ पर है प्लस का, इसी का अपोजिट मतलब माइनस, तो ऊपर भी दो रूट दो माइनस का दो रूट छः से गुणा कराओ, और नीचे भी दो रूट दो माइनस का दो रूट छः से आप गुणा कराओ। देखो चीज़ें हमने वही लिखी हैं, दो रूट दो यहाँ भी था, दो रूट दो यहाँ भी था, दो रूट छः यहाँ भी है, दो रूट छः यहाँ भी है, दोनों चीज़ें सेम लिखी गई हैं। बस जो सिंबल यहाँ पर अगर प्लस है तो यहाँ माइनस आएगा, अगर यहाँ पर माइनस है तो यहाँ पर प्लस आएगा। हम ऐसा करते क्यों, क्योंकि हमको क्वेश्चन मैच कराना रहता है। ठीक है मेरे भाई, अब देखिए आप यहाँ पर रूट तीन आप ऐसे रहने दें, अभी रूट तीन ऐसे रहने दें, और जो ऊपर लिखा गया आपका दो रूट दो माइनस का दो रूट छः, आप ऐसे थोड़ा सा कैलकुलेशन है आपको समझना पड़ेगा। ठीक है, बटे में, बटे में आइए अगर आप, तो देखो ये बन रहा है A plus B A minus B, मतलब एक ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, कल हमने बताया था, मतलब क्या हो जाएगा आपका दो रूट दो का होल स्क्वायर माइनस का दो रूट छः का होल स्क्वायर, दो का स्क्वायर रूट दो का स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर चार, रूट दो का स्क्वायर दो, चार दूना ही आठ हो गया आपका, आप कहेंगे बिल्कुल हो जाएगा, प्लस का दो का स्क्वायर, दो का स्क्वायर माइनस रूट छः का स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर चार, रूट छः का स्क्वायर छः, तो छः चौके चौबीस, मतलब माइनस का चौबीस है। देखो माइनस ये तो है क्योंकि यहाँ पर माइनस का सिंबल लगा है ना, माइनस का चौबीस हो जाएगा। और ये आप आठ में से माइनस चौबीस घटाएंगे तो माइनस का सोलह हो गया, ठीक है। तो नीचे कितना आ गया आपका, माइनस का सोलह आ गया, माइनस का सोलह आ गया, ठीक है। देखो कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन को तो आपको समझना ही पड़ेगा भाई, इसमें हम कर क्या सकते हैं, और हम कुछ कर ही नहीं सकते ना, या तो आप आंसर यहाँ पर छोड़ दीजिए, है कि नहीं, तो इतना स्टेप नहीं करना पड़ेगा, आप आंसर यहाँ छोड़ सकते हैं, लेकिन मैं आपको आंसर दिखाऊंगा भाई, निकाल के लाना ही पड़ेगा हमें, ठीक है। अब देखिए आप बात क्या कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर किया था, जैसे यहाँ पर हमने क्या किया था कि रूट दो से मल्टीप्लाई कर, देखो दो गुणे में रूट दो गुणे में रूट तीन, तो देखो यहाँ भी वही प्रोसेस बन रहा है, दो गुणे में रूट दो गुणे में रूट तीन, तो हम क्या इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, दो रूट तीन दुनाई छः ऐसे लिख सकते हैं, माइनस का यहाँ पर दो है, यहाँ पर कितना है रूट तीन और यहाँ पर रूट छः, तो छः त्रिक अट्ठारह लिख सकते हैं, आप कहेंगे बिल्कुल लिखो, तो दो गुणे में आपका कितना लिख सकते हैं हम, छः त्रिक अट्ठारह हो जाएगा। अब देखो यहीं पर एक बात फंस जाती है और कि अट्ठारह को हम नौ गुणे क्या लिख सकते हैं, दो, नौ गुणे दो लिख सकते हैं, आप कहेंगे बिल्कुल लिख सकते हैं, आप कहेंगे डंके की चोट पर लिख सकते हैं। ये माइनस हम आगे लगा सकते हैं, बिल्कुल लगाएंगे, सोलह कर लो, माइनस आगे लगा लो और इसे नीचे सोलह कर लो प्लस का रूट या नौ। अच्छा आप जानते हैं रूट नौ में अगर लिखा गया तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, रूट नौ का अंडर रूट कितना होता है, तीन होता है, तो तीन आप बाहर ले सकते हैं इसको, तो माइनस का दो रूट छः माइनस दो गुणे में तीन गुणे में आपका रूट दो रहेगा ही, रूट दो आप ऐसे रहने दें, रूट नौ को जो आपका था इसको हम तीन बाहर लिख सकते हैं और बटे में सोलह हो जाएगा। माइनस जब अंदर आप प्रवेश कराएंगे तो माइनस माइनस से प्लस हो जाएगा, तीन दूना छः मतलब छः रूट दो, ये अब माइनस हो जाएगा, जो प्लस हो माइनस, जो प्लस हो, जो माइनस हो प्लस हो, जो प्लस हो माइनस, ठीक है। तो ये आपका हो गया माइनस का दो रूट छः और बटे में सोलह, ये आपका फाइनल आंसर होगा, ठीक है मेरे भाई। अब देखो कैलकुलेशन है, हम कर क्या सकते हैं, कैलकुलेशन तो हमको करना ही पड़ेगा, है कि नहीं। तो कुछ स्टेप आपको जानना है क्योंकि आप टेंथ क्लास में पहुंच चुके हैं और कुछ चीज़ें आप जोड़ना घटाना गुणा भाग मल्टीप्लाई वगैरह, ठीक है, तो ये सब चीज़ें आप जानते हैं, तो नोट कर सकते हैं इसे आप। देखिए दोस्तों अब देखिए ये और भी आंसर आपका कह रहा है कि अभी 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 भी नहीं छोड़ रहा है, देखो देख रहे हो, अभी देखो अभी भी नहीं छोड़ रहा है ये, देखो यहाँ से दो कॉमन ले सकते हो, आप कहेंगे बिल्कुल ले सकते हैं। देखो हम रट के तो आए नहीं है कि हमने आंसर देखा पूरा लग धड़ा धड़ले धड़ले से लगा दिया, हमने केवल स्टार्ट कर दिया, पढ़ा दे रहे हैं, ठीक है, तो कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ से देखो दो कॉमन मिल रहा है, यहाँ से दो, यहाँ से भी क्या आपका कॉमन मिल रहा है, दो, ठीक है। तो दो हम कॉमन जब लेंगे तो यहाँ दो तिहाई छः मतलब तीन रूट दो बचेगा और यहाँ पर रूट आपका छः बचेगा और बटे में यहाँ पर यहाँ पर कितना हो जाएगा सोलह, दो एक कम दो, दो अट्ठे सोलह। तो आपका जो अब फाइनल आंसर निकल के आएगा मेरे भाई तीन रूट दो माइनस का रूट छः बटे में आठ। अब की बार ये आपका फाइनल आंसर होगा एकदम बढ़िया वाला, ठीक है। तो देख लेना हमने कैसे कैसे किया है। पहले यहाँ से स्टार्ट करा, एक लाइन हुआ, फिर दूसरी लाइन हुई, फिर ऊपर हम गए, फिर यहाँ पर ही आपका फाइनल आंसर अब की बार हो जाएगा, ठीक है। देखो पेपर में तो आपको क्या आंसर शीट तो मिलेगा नहीं, पेपर में आपको जैसे आएगा वैसे करेंगे। तो अगर पेपर में आप यहाँ तक छोड़ सकते हैं, कहाँ तक बताया था यहाँ पर छोड़ सकते हैं, तो कोई दिक्कत इसमें नहीं है, ठीक है। यहाँ पर अगर छोड़ेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको फुल नंबर मिलेगा एकदम विदाउट एक नंबर काटे हुए, ठीक है। तो नोट कर लें, अब इसे आप नोट कर सकते हैं, फाइनल आंसर आपका ये रहेगा। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं, पहले का चार नंबर, ठीक है, पहले का, पहले क्वेश्चन का फोर्थ पार्ट, ठीक है। देखो ये भी क्वेश्चन अच्छा है, साइन तीस अंश, साइन तीस अंश प्लस टेन पैंतालीस, देखो इसमें भी कैलकुलेशन होगा, जाहिर सी बात है, टेन पैंतालीस अंश माइनस का आपका कॉसेक साठ अंश, कोसेक सिक्सटी अपॉन में सेक थर्टी, सेक आपका थर्टी है प्लस कॉस साठ मतलब कॉस सिक्सटी अंश, कॉस सिक्सटी आपका हो गया प्लस का टेन फोर्टी फाइव मतलब टेन पैंतालीस, कॉट पैंतालीस है शायद, कॉट पैंतालीस है, कॉट पैंतालीस है। देखो क्वेश्चन मिला लेना, हम जो क्वेश्चन लिखे हैं उसी को सॉल्व करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन कोई भी हो सॉल्व होना चाहिए बस। आइए देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ ही आपका कह रहा है, देखो अब सॉल्व कैसे करते हैं, वैल्यू आप पुट करो, साइन तीस अंश की वैल्यू क्या होती है, एक बटे दो होती है, प्लस टेन पैंतालीस अंश की वैल्यू कितनी होती है, एक होती है, माइनस का कॉसेक साठ अंश की वैल्यू क्या होती है, साइन साठ अंश की वैल्यू कितनी होती है, रूट तीन बटे दो, तो ये आपका हो जाएगा दो बटे रूट तीन, ठीक है। कॉसेक साठ अंश की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो बटे रूट तीन हो जाएगी। सेक थर्टी, कॉस थर्टी कितना होता है, रूट तीन बटे दो, तो यह आपका हो जाएगा दो बटे रूट तीन हो गया। फिर प्लस का सिंबल लगाएंगे, कॉस साठ अंश की वैल्यू कितनी होती है, एक बटे दो, लिख लेते हैं, एक बटे दो आपका हो गया। कॉट पैंतालीस एक हो गया, बिल्कुल सही है, कोई बात नहीं। इसमें सॉल्व करते हैं, देखो अभी भी इन दोनों को लेते हैं, दो एक कम दो एक तीन, तो मतलब एक बटे दो प्लस एक को हम क्या लिख सकते हैं, दो एक कम दो एक तीन, मतलब तीन बटे दो लिख सकते हैं, आप कहेंगे बिल्कुल लिखिए। और माइनस का दो बटे रूट तीन आप ऐसे लिख सकते हैं अभी फ़िलहाल के लिए, बटे में दो बटे रूट तीन आप ऐसे लिखें, आप कहेंगे हम बिल्कुल लिखेंगे। एक बटे दो प्लस एक, जहाँ पर ऐसे तीन बटे दो लिखा गया था यहाँ भी लिख सकते हैं, दो एक कम दो एक तीन, तीन बटे दो हो गया आपका, ठीक है। इतनी बातें तो हमें लगता है आपको समझ में आई होंगी अभी तक ले, ठीक है।
देखिए मेरे भाई इन दोनों में, ठीक है, अब देखो क्या हो जाएगा, दो रूट तीन आपका क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा, दो रूट तीन आपका एलसीएम हो गया, दो से दो कैंसिल होगा, रूट तीन बचेगा, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा तीन रूट तीन माइनस का रूट तीन से रूट तीन कैंसिल होगा, दो दुनाई चार, ये आ गया चार। अब देखो नीचे, नीचे भी आपका दो रूट तीन आपका क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा। आप कहेंगे जी बिल्कुल हो जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। रूट तीन से रूट तीन कैंसिल, दो दुआई चार, तो ऊपर चार हो गया और प्लस का आपका हो जाएगा चार प्लस का तीन रूट तीन, तीन रूट तीन हो गया। ठीक है मेरे भाई, देखो दो रूट तीन यहाँ, दो रूट तीन यहाँ सेम है, कैंसिल हो जाएगा। आप कहेंगे बिल्कुल कैंसिल होगा। अब ये दोनों कैंसिल नहीं क्योंकि यहाँ पर प्लस है, यहाँ पर माइनस है। ठीक है, तो क्वेश्चन आपका तीन रूट तीन माइनस का चार बटे में, अच्छा इसे हम पलट के भी तो लिख सकते हैं, जैसे मान लो दो प्लस तीन कहीं लिखा है तब भी पाँच ही आएगा, तीन प्लस का दो लिखा है तब भी पाँच ही आएगा। तो हम तीन रूट तीन पहले लिख लेते हैं और प्लस का चार बाद में लिख लेते हैं। देखो तीन रूट तीन हमने पहले लिख लिया, प्लस का चार बाद में लिख लिया, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। आंसर आप यहाँ से यहाँ भी यहाँ भी छोड़ सकते हैं, क्या पता आपके आंसर में आ रहा होगा, अगर नहीं आ रहा है तो देखो वही चीज़ रेशनलाइजेशन कराओ, जो संख्याएँ लिखी गई हैं ऊपर उसी से कराना है, बस नीचे जो जो सिंबल आपका उसी को चेंज कर देना है। तो तीन रूट तीन चार, तीन रूट तीन और चार ही लिखना है, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस, दोनों जगह। ठीक है, देखो ये चीज़ें ऐसी तो, अच्छा दो गुणे में दो आप क्या लिख सकते हैं, दो का स्क्वायर लिख सकते हैं, आप कहेंगे हाँ बिल्कुल लिखेंगे। तो देखो यहाँ भी तीन रूट तीन माइनस चार, तीन रूट तीन माइनस चार, तो हम इसे तीन रूट तीन माइनस चार का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, आप कहेंगे बिल्कुल लिखेंगे। देखो नीचे एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, एक ब्रैकेट में ए माइनस, मतलब ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, तीन रूट तीन का होल स्क्वायर माइनस का चार का होल स्क्वायर, ये तो होगा, आप कहेंगे बिल्कुल होगा। तीन का स्क्वायर नौ और रूट तीन का स्क्वायर तीन, तो नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस हो गया, माइनस का चार का स्क्वायर कितना होगा सोलह। अच्छा इसको हम ओपन कर सकते हैं, अगर ओपन कर सकते हैं तो बिल्कुल ओपन करेंगे। तीन का स्क्वायर नौ, A square plus B square minus का टू ए बी, देखो ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है आओ ये क्या बन रहा है आपका, ए माइनस बी का whole square, A minus B का होल स्क्वायर क्या होता है आपका, A square plus B square minus का टू ए बी। अगर हम ओपन करते हैं तो क्या हो जाएगा, तीन रूट तीन का होल स्क्वायर प्लस का चार का होल स्क्वायर माइनस का टू ए बी, दो गुणे रूट तीन रूट तीन रूट तीन गुणे में चार और बटे में सत्ताईस में से सोलह जाए कितना हो जाएगा, सोलह चार आपका बीस, सात चार ग्यारह, नीचे कितना आ गया ग्यारह, तीन का स्क्वायर नौ और रूट तीन का स्क्वायर, रूट तीन का स्क्वायर तीन, तो नौ तिया सत्ताईस हो गया।
चार चौके सोलह हो गया माइनस का दो तिहाई छः, छः चौके चौबीस, तो चौबीस रूट तीन बटे में आपका हो गया ग्यारह, और सत्ताईस और सोलह कितना हो जाएगा, सात और छः तेरह के तीन हासिल एक आ जाएगा, दो एक तीन एक चार हो गया, तैंतालीस माइनस चौबीस रूट तीन बटे में ग्यारह। हमारे हिसाब से तो ये आंसर आपका फाइनल आंसर होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। मैं चेक कर लेता हूँ एक बार, आप भी चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो आपका आंसर यही हो जाता है। ठीक है मेरे भाई, देखो आपका आंसर ये हो जाता है। अब इसका पांचवा पार्ट, जो पांचवा क्वेश्चन है, उसको मैं होमवर्क के लिए आपको देता हूँ, आप कर लेना, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। सेम प्रोसेस आपको वैल्यू वगैरह ही लिखना है। नहीं आएगा तो आप कमेंट सेक्शन में आप मतलब बताना कि हमको नहीं आ रहा है, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा। ठीक है, इसमें कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, आपत्ति नहीं होनी चाहिए। तो आशा करता हूँ आपको ये सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। देखो ये सब कैलकुलेशन वगैरह हैं, हर एक चीज़ आपको हर एक स्टेप मैंने बताने का प्रयास किया है। अगर कहीं मिस हो गया कुछ चीज़ें बताने के लिए तो आपको बताना है कैसे क्या आपको करना है। ठीक है, आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं क्या दिक्कतें आपको आई हैं। मैं अगले क्लास में आपको और प्रयास करने का प्रयास करूंगा कि आपको और अच्छे से बेहतर से समझ में आए। हालांकि मैंने हर एक कॉन्सेप्ट आपको बताया है, इसमें कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, तो ये चीज़ें आपकी हो जाती हैं क्वेश्चन सभी। अब देखिए, मैं आपको अब आने वाले टाइम में आपको बहुत बड़े बड़े वीडियो से 45 मिनट का, 40 मिनट का, 1 घंटे का वीडियो आपको प्रोवाइड कराने वाला हूँ, क्योंकि आपका भाई का वाईफाई लग गया। ठीक है, अब देखो वाईफाई लग गया तो अब बिल्कुल नेट की प्रॉब्लम तो है नहीं, कितना भी आओ क्वालिटी भी आपकी इंप्रूव हो जाएगी। पहले देखो, पहले 480, अरे ये क्या हो रहा है भाई, पहले मैं देखो 480 जो आप क्वालिटी पे देखते थे ना, अरे क्वालिटी बढ़ाओ घटाओ जहाँ से होता है यूट्यूब पर, पहले 480p पे या 720p पे मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करता था, इन दोनों पे। ठीक है, अब सुन लो, अब अब देखो, अब एच डी एक होता है फुल एच डी, एक होता है आपका शायद एच एच डी या क्यू एच डी होता है कोई। ठीक है, मतलब जितना बड़ा बड़ा वाला एकदम, इस पर अब वीडियो आपको देने वाला हूँ। आशा करता हूँ आपको ये सही बात समझ पाए होंगे। क्योंकि देखो मेहनत किया जा रहा है तो आप भी मेहनत करें, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, जिससे कि हर एक जब कोरोना का टाइम है, हर एक स्टूडेंट अभी घर पर ही है, स्कूल कॉलेज आपके बंद हो गए हैं, तो आप आइए यहाँ पर पढ़िए, बढ़िया से आपको कोई दिक्कत ना हो। एकदम मैथ रिवीजन कराने का या स्टार्टिंग से पढ़ाने का पूरा जिम्मेदारी आपके भाई का है। ठीक है, तो आई होप आप इन सभी बातों को समझे होंगे। आपको समझ में आया दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर नए स्टूडेंट हैं तो, वीडियो को लाइक कर देना। तो thank you so much for watching, please subscribe the channel and press the bell icon for daily notification. I will meet you next session. Thank you मेरे भाई।